Hello everyone, welcome to this video and my name is Aman Trivedi. और इस video सीरीज़ में हम बात कर रहे हैं word power made easy की। और ये video सीरीज़ में आपके 41 सेशन तक हमने मोर और लेस कर लिया था। इस video में हम बात करेंगे सेशन नंबर 42 की एंड 44 की, और कुछ देखते हैं 42, 43 जहाँ तक हो पाता है वहाँ तक कवर करेंगे। इसके बाद में हमारे कुछ ही सेशन बचते हैं, टोटल 46 सेशंस हैं जिसमें से कुछ एक प्रैक्टिस वाले हो जाते हैं। तो ये सेशन मोस्ट प्रोबेबली मतलब इसके बाद हो सकता है एक सेशन और लगे या फिर उसके बाद एक और सेशन लगे, मतलब कंफर्म नहीं होता है क्योंकि जब आपको पढ़ाऊंगा डिलीवर करूंगा उससे पता लगता है कि कितना हमारा गया, बट बहुत ज़्यादा सेशन नहीं बचे हैं। तो अब तक आप लोगों ने बहुत कुछ सीख लिया है। अब आप में से कई लोग सवाल पूछते थे मुझसे कि नोट्स बनाएं नहीं बनाएं, कई सारी सारी चीज़ें आपके अपने मन पे होती है। आप में से कुछ बच्चे होंगे जिन्होंने प्रॉपर नोट्स बनाए होंगे इस पूरी सीरीज से, जिन्होंने भी नोट्स बनाए हैं बहुत अच्छी बात है, क्योंकि ये अगर आप जैसे देखोगे, अगर आप जब चेक करोगे ना कि आपने कितना कवर किया, कितना हम लोगों ने इससे वोकैब कवर किया है, तो जैसे अभी रिसेंट में ना cpo का एग्जाम हुआ है, उसके क्वेश्चंस हमने अपलोड किए हैं यूट्यूब पे। अगर आप देखोगे कि जितनी vocabulary आ रही है वो मोर और लेस इस किताब से कवर हो जा रही है, ठीक है, मोर और लेस आपकी इस किताब से कवर हो जा रही है। तो तात्पर्य ये है कहने का कि बहुत कुछ चीज़ें आपकी इससे कवर हो जाती हैं, ज़्यादातर चीज़ें आपकी इससे कवर हो जाती हैं, बहुत कुछ आपका इससे छूटता नहीं है। फिर अगेन क्वेश्चन ये आता है कि क्या सर सब कुछ इससे हो जाता है? नहीं हो जाता है, लेकिन आपका ये एक बहुत अच्छा फाउंडेशन तैयार कर देता है। इसके बाद में जब आप वोकैब याद करते हो, किसी भी किताब से आप जब वोकैब याद करते हो तो आपको काफ़ी चीज़ें आसान लगती हैं, ठीक है। तो आशा कर रहा हूं आप लोग अच्छे से इस video सीरीज को पढ़ रहे होंगे, आपको ये मदद कर रहा होगा। और अगर मदद कर रहा है और अगर आप ये video यूट्यूब पर देख रहे हैं तो थोड़ा सा सपोर्ट video को जरूर कीजिए, video को आप पूरा देखिए, अंत तक देखिए, ये मेरे लिए मोर देन सफिशिएंट है। इसके अलावा मैं आपसे कुछ नहीं चाह रहा, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो कर लीजिए। इसके अलावा हम बात कर रहे हैं ये अगर आपने प्लेलिस्ट में नहीं, प्लेलिस्ट में एनरोल नहीं किया तो आप वो कर सकते हो। बहुत सारी प्लेलिस्ट यूट्यूब पर हमारी फ्री में अवेलेबल हैं, आप उनको देख सकते हो, ठीक है। ये सारी प्लेलिस्ट हैं जिनको आप, जिसमें आप एनरोल कर सकते हो, जिनको आप फ्री में देख सकते हो। जैसे आपका Maths का crash course पूरा अवेलेबल है, आपका ग्रामर का crash course पूरा अवेलेबल है आपका, आप ग्रामर का crash course I B S C I exam के लिए पढ़ सकते हो। जॉब डिस्क्रिप्शन है, GK का crash course है, करंट अफेयर्स कंप्यूटर की पूरी आपकी फ्री किताब है, GK की किताब है, आप इन सब में एनरोल कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो वो कर सकते हो। इसके अलावा R B E learning dot com website पर जाके मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस कर सकते हो और आप मॉक टेस्ट परचेज भी कर सकते हो। इसके अलावा ऑफिसर्स बैच आपने ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर सकते हो। इसमें आपको सारी चीज़ें एक जगह पे मिल जाती है, सारे सब्जेक्ट, टारगेट्स, टारगेट्स, एवरीथिंग आपको एक जगह पे मिल जाता है। It's a very good thing for you. इसके अलावा बहुत सारे अदर कोर्सेज भी हैं जिन्हें आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो बात शुरू करते हैं। हमने पिछले video में बात कर ली थी काफ़ी हद तक, तो एक बार ही जितना हमने पिछले video में पढ़ा है उसका हम क्विक रिवीजन करेंगे और आफ्टर that हम नए सेशन की तरफ आगे बढ़ेंगे एज यूजुअल we do. तो पिछले video में जो हमने पहला वर्ड पढ़ा था वो पढ़ा था कैंडिड, सॉरी क्लैंडेस्टाइन। क्लैंडेस्टाइन मतलब मैंने बताया था आपका डन सीक्रेटली, जो चुपके से कोई कार्य करे उसे क्लैंडेस्टाइन अफेयर कहते हैं, ठीक है। कोवर्ट इसका सिनोनिम हो जाएगा, एंटोनिम में कैंडिड, फोर्थराइट, फ्रैंक और आउटस्पोकन हो सकता है। इसके बाद हमने पढ़ा था आपके बेसिक वर्ड्स। पेनुरी मतलब गरीबी होता है, विकेरियस मतलब होता है जो दूसरे को देखकर प्लेजर ले, विकेरियस प्लेजर उसे कहते हैं। एफिमरल होता है ट्रांजिएंट, क्षणिक। यूफेमिनिज्म होता है जो घुमा के बात को कहना, indirect expression of something unpleasant. और बैडिनेज हो जाता है banter, bovine, cow like, nostalgia जो होम सिकनेस होती है, cacophony, harsh noise, carnivorous flesh eater और क्लैंडेस्टाइन सीक्रेट हो जाता है। आफ्टर that हमने सेशन नंबर 40 पढ़ा था जिसमें हमने पहला वर्ड पेन्यूरिया पढ़ा था। पेन्यूरियस मतलब गरीबी, बहुत गरीब होने के सेंस में इस्तेमाल होता है। इसके अलावा पार्सिमोनियस मतलब होता है बहुत कंजूस, skinflint, stingy, miserly, mean, cheap, chintzy, very close fisted के लिए आपके ये टर्म्स इस्तेमाल होते हैं। इसके अलावा अगला शब्द होता है पेन्यूरी। पेन्यूरी मतलब होता है state of being very poor, जो बहुत गरीब है उसे कहते हैं आपका पेन्यूरिया। इसके बाद में आता है हमारा इंडिजेंस। इंडिजेंस होता है स्टेट ऑफ एक्सट्रीम पॉवर्टी, बहुत गरीब होने के सेंस में आता है। इंडिजेंस भी सेम सिमिलर आपका वर्ड है आपका। आफ्टर that आता है हमारा डेस्टिट्यूशन। डेस्टिट्यूशन होता है अभागा। डेस्टिट्यूशन का मतलब है अभागा, जो एक तरीके से the fact of having no money, जिसके पास बिल्कुल भी खाने के लिए पैसा वैसा ना हो। इसके बाद में एफ्लुएंट होता है जो बहुत ही धनाढ्य है, पैसा खूब है, फ्लो से वर्ड बनता है। ऑपुलेंट होता है भव्यता, बहुत अधिक पैसा है। और इसके अलावा फ्लूइड हो रहा है जो फ्लो कर रहा है उसके लिए आ जाएगा। इन्फ्लुएंस मतलब जो प्रभावित हो जाए, इन्फ्लुएंस कर दे किसी को, इसी से बनता है। कॉन्फ्लुएंस मतलब जहाँ पे दो चीजें मिलती हैं आके उसे कहते हैं। त्रिवेणी जैसे है, संगम है। विकेरियस जो दूसरे को देख के आपको प्लेजर मिल रहा है, विकेरियस प्लेजर। एफिमरल ट्रांजिएंट, क्षणिक, शॉर्ट लिव्ड, ट्रांजिटरी, ट्रांजिएंट हो जाता है। इसके बाद में इवेनेसेंट हो जाता है आपका, जो इवेनेसेंट मतलब होता है डिसअपियरिंग क्विकली फ्रॉम साइट, जो क्विकली गायब हो जाए, अगेन ट्रांजिएंट के ही तरीके से भी शब्द इस्तेमाल होता है। अगला शब्द आता है हमारा यूफेमिज्म। यूफेमिज्म होता है समथिंग, कुछ बुरा है जिसको आप घुमा के कह रहे हो तो वो बेहतर साउंड कर रहा है, that is euphemistic कहते हैं। That makes something embarrassing और unpleasant more acceptable than it really is. मैंने आपको ये कराया था इसका पूरा मीनिंग। इसके बाद में हमने यूफोनी पढ़ा था, अच्छे साउंड के लिए आ जाएगा। इस यू मतलब अच्छा, यूलॉजी मतलब होता है प्रशंसा गीत, ठीक है। ओड पैयन भी आता है इसी में आपका। यूलॉजिस्ट हो जाता है जो प्रशंसा कर रहा है, जो स्पीच दे रहा है। फिलोलॉजी हो जाता है आपका Scientific study of language, language कैसे डेवलप हो रही है। मोनोलॉग एक व्यक्ति बोलता है तो डायलॉग दो लोग बोलते हैं, एपिलॉग कंक्लूजन को कहते हैं, प्रोलॉग बुक के बिगिनिंग में होता है, euphoria feeling of extreme happiness हो जाता है, बहुत खुश होना, आज मैं ऊपर आसमान नीचे, यूथनेशिया इच्छा मृत्यु हो जाती है। ये सारे वर्ड्स पिछले video में करा रखे हैं। बैडिनेज बैंटर हो जाता है, शॉर्ट हल्का फुल्का जोकिंगली बैंटर। पर्सीफ्लेज हो जाता है, comments and jokes in which people, badinage के लिए ही ये भी वर्ड यूज होता है पर्सीफ्लेज आपका, ठीक है। Cliche hackneyed, common place, platitude, banal, trite हो जाता है, मतलब जो बहुत ही घिसी पिटी बात हो जिसमें कुछ भी नयापन ना हो। ब्रोमाइड केमिकल के लिए हो जाएगा आपका। इसके अलावा प्लेटस होता है, प्लेटिट्यूड मतलब कॉमन प्लेस रिमार्क जिसमें कुछ भी नयापन ना हो, ठीक है। प्लेट्यू है मतलब पठार जिसमें कुछ आगे नहीं हो रहा है, प्लेट्यू उसे पठार के सेंस में आता है आपका, ठीक है। इसके बाद में आता है प्लेट, आपको मालूम है, इसमें कुछ बताना नहीं है, प्लेट आपको पता है। प्लेटर भी खाते हो उसमें भी कुछ बताने जैसा नहीं है। Anodyne is a very important word, exam में बहुत बार पूछा गया है, मतलब होता है unlikely to offend anyone और cause to them to disagree, जो किसी को नाराज नहीं करेगा, इसके लिए आ जाएगा आपका, ठीक है। इसके बाद हमने ये सारे वर्ड्स देख रखे थे, ठीक है। इसके बाद हमने सेशन नंबर 41 पे आए थे और हमने पढ़ा था बोवाइन मतलब काउ लाइक हो जाता है, लियोइन मतलब लायन लाइक हो जाता है। इसके बाद में कैनाइन हो जाता है आपका कैट से रिलेटेड, सॉरी डॉग से रिलेटेड, फेलाइन हो जाता है कैट से रिलेटेड। इसके अलावा पोर्साइन हो जाता है पिग से रिलेटेड। आफ्टर दैट हमने पढ़ा था वल्पाइन होता है आपका जो फॉक्स से रिलेटेड है, ठीक है। और साइन हो जाता है बेयर से रिलेटेड, ल्यूपाइन हो जाता है आपका वुल्फ से related, something related to equine हो जाता है हॉर्स से रिलेटेड, पिसाइन हो जाता है फिश। तो यहाँ तक हमने कवर कर लिया था पिछले video में। अब हम बात करने वाले हैं नेक्स्ट सेशन की, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे इसी के आगे के वर्ड्स, ठीक है। तो उसमें पहला वर्ड हमारा है नोस्टोस। नोस्टोस रूट वर्ड का तात्पर्य होता है आपका अ रिटर्न, वापस आना। नोस्टोस मतलब रिटर्न, वापस आना। और एल्गोज अगर किसी में टर्म लगा हुआ है तो उसका मतलब होता है पेन, ठीक है। एल्गोज हो जाता है पेन, एक भी पेन होता है और एल्गोज भी पेन होता है, ठीक है। तो नोस्टोस इज अ रिटर्न, वापस आना। वर्ड क्या है? नॉस्टैल्जिया। आल्जिया अगर किसी में भी लगेगा तो उसका मतलब पेन आएगा, ठीक है। तो नॉस्टोस मतलब कुछ किसी चीज की याद आना और उस याद से जो पेन उत्पन्न हो रहा है दैट इज नॉस्टैल्जिया. नॉस्टैल्जिया मैंने पिछले video में भी आपको समझाई थी कि जैसे अगर आप शाका लाका बूम बूम देखते थे, आप शक्तिमान देखते थे, या किसी भी प्रकार के पुराने शोज देख रहे हैं, या फिर आपको पुरानी यादें आ रही हैं, भाई आपके बचपन की याद करूं, स्कूल जाते थे, कॉलेज जाते थे, ऐसा होता था वैसा होता था, ये सारी चीज़ें पिछले video में मैंने डिटेल में बात करी थी। तो उससे जो मिक्स्ड फीलिंग आती है दैट इज नॉस्टैल्जिया. जैसे एक सोनी लिव का शो है, टीवीएफ वालों ने बनाया है गुल्लक, बहुत ही बेहतरीन शो है, बढ़िया शो है। तो गुल्लक क्या है?
आपको नॉस्टैल्जिया देता है, आपको पुरानी चीजें याद दिलाता है, दैट इज गुल्लक। ठीक है, तो a sad feeling mixed with pleasure when you think of happy times in the past. अगला शब्द है हमारा आपका एल्गोज से ही बन रहा है न्यूरैल्जिया। एल्जिया मतलब मैंने बताया अगर किसी में लगेगा तो उसका मतलब हो जाता है पेन, एल्जिया मतलब हो जाता है पेन। तो न्यूराल्जिया क्या है आपका? A sharp pain felt along nerve specially in the head और फेस। तो इस तरीके से यहाँ पे जो पेन होता है that is called neuralgia. Algia अगर किसी में लग रहा है उसका मतलब पेन न्यूरॉन्स में पेन हो रहा है। ठीक है, तो न्यूरोलजिया मतलब हो जाता है a sharp pain felt along a nerve specially in the head और फेस, नर्व के अलोंग आपका बहुत दर्द हो रहा है, दैट इज न्यूरोलजिया। अगला वर्ड हमारा इसी से बन रहा है कार्डिया। ध्यान दीजिए, cardia is a very very important word, meaning होता है हार्ट। कार्डिया मतलब होता है हार्ट, मतलब हृदय, ठीक, और एल्गोज होता है पेन। तो कार्डिया, कार्डियाल्जिया, कार्डियाल्जिया, कार्डिया मतलब हार्ट और आल्जिया मतलब पेन। तो कार्डियाल्जिया मतलब हो जाता है आपका पेन इन द हार्ट, ठीक है, हृदय में दर्द। अब कार्डिया से बहुत सारे वर्ड बनते हैं जिन्हें हम आगे पढ़ेंगे। कार्डियोलॉजी, जैसे कार्डिया से बन रहा है कार्डियोलॉजिस्ट, कार्डियोलॉजी। कार्डियोलॉजी क्या है? लॉजी मतलब होता है स्टडी। तो कार्डियोलॉजी क्या है? जहां पे study of heart and its functioning is called cardiology. Study of heart is called cardiology. अब वो डॉक्टर जो कार्डियो, जो डॉक्टर, जो वो डॉक्टर जो हृदय का ट्रीटमेंट कर रहा है उसे क्या कहते हैं? कार्डियोलॉजिस्ट। ठीक है, कार्डियोलॉजिस्ट। कार्डियो मतलब हृदय, लॉजी मतलब स्टडी, तो कार्डियोलॉजिस्ट उसे कहते हैं जो स्टडी करता है, sorry doctor who treats heart is called आपका कार्डियोलॉजिस्ट। ठीक है, तो कार्डियोलॉजी मतलब हो जाता है स्टडी ऑफ हार्ट, कार्डियाल्जिया हो जाता है pain in the heart. Physician examined him because of cardialgia and suggested to refer him cardiologist. Cardiologist मतलब जो डॉक्टर जो हृदय को ट्रीट करता है। ठीक है, तो कार्डिया मतलब होता है हार्ट, और इसी हार्ट इसी से वर्ड बनता है कॉर्डियल, मतलब जो मित्रवत है। कॉर्डियल है मतलब मित्रवत है, क्योंकि हृदय से वो मिलता है, दिल से मिलता है। ठीक है, अगला वर्ड हमारा है इसी से बन रहा है कैकोस। ठीक है, आज ही सीसीओ सॉरी cpo 2024 के लिए vocabulary का मैंने video बनाया, उसमें ही मैंने ये सेम रूट वर्ड पढ़ाया है। कैकोस मतलब बैड, ठीक है, फोन मतलब साउंड। आपने दो वर्ड पढ़े थे शुरू के इसी video सीरीज में, एक वर्ड पढ़ा था हमने कैलीग्राफी, ग्राफी मतलब मैंने बताया था लिखना, और कैकोग्राफी।
तो अब देखिए आप यहाँ पे वही वर्ड आ जाता है, कैलीग्राफी हो जाता है ब्यूटीफुल हैंड राइटिंग, और कैकोग्राफी हो जाता है बैड हैंड राइटिंग। ठीक है, क्लियर। फोन मतलब हो जाता है साउंड, तो कैकोफोनस, कैकोफोनी क्या हो गया, खराब साउंड। तो cacophony is a mixture of loud unpleasant sounds is called cacophony. कर्कश शोर, कर्कश ध्वनि को हम कहेंगे कैकोफोनी। पे पा पो पी, ये सब आवाज कर्कश ध्वनि हो रहा है, बहुत खराब लग रहा है, सो दैट इज कैकोफोनी। ठीक है, मैंने लिटरली कैकोफोनस साउंड निकाल के दिखा दिया आपको। ठीक है, इसी से एक वर्ड आता है कैको से कैकोफोबिया। तो बच्चों फोबिया माने आपको पता है, फोबिया कहते हैं फियर को, और कैको मतलब है बैड। तो अगलीनेस से अगर किसी को डर लग रहा है, cpo SSC cpo 2023 टीयर 2 के में वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस के ऑप्शन में था, क्वेश्चन नहीं था ये। Cacophobia, fear of ugly people, fear of ugliness, ठीक है, दैट इज कॉल्ड आपका कैकोफोबिया। कैकोफोबिया मतलब हो जाता है जिसको डर लग रहा है। आपने एक शशि शशि कपूर की एक फिल्म है सत्यम शिवम सुंदरम, उसमें क्या होता है, एक सीन है जहाँ पे शशि सॉरी शशि कपूर जाते हैं, शशि थरूर तो नहीं बोल गया मैं, शशि कपूर है, ठीक है, एक एक मेले में जाते हैं जहाँ पे एक अजीब तरीके का शीशा लगा होता है जिसमें अपना फेस देखोगे तो डिस्टॉर्टेड फेस दिखता है। अचानक से भाग जाता है, उससे बहुत ही डिस्पाइस हो जाता है, डर लग जाता है उसको, ठीक है। तो और फिर आगे जाके वो जीनत अमान मिलती है, जीनत अमान का हाफ फेस जला हुआ होता है बट आधा फेस सुंदर होता है, तो आधे को देख के वो प्रेम में पड़ जाता है। सत्यम शिवम सुंदरम बहुत बढ़िया फिल्म है। तो उसमें जो शशि कपूर का कैरेक्टर है उसको क्या है, कैकोफोबिया, फियर ऑफ अगलीनेस। अगला वर्ड है हमारा टेलीफोन। तो टेली मतलब होता है आपका दूर से अगर कुछ आ रहा है तो टेलीफोन हो जाता है, दूर से आप बात करो, दूरभाष जिसे कह रहे हैं, तो उसमें कुछ बताने लायक नहीं है। अगला वर्ड मैंने आपको बताया, यू मतलब होता है गुड, अच्छा, फोन मतलब साउंड, तो यूफोनी वर्ड क्या है, यूफोनी। यू मतलब अच्छा, फोनी मतलब sound, so euphony the quality in words और sounds of being pleasant to listen to, अच्छे साउंड, बढ़िया, ठीक है, ये सिनोनिम्स गलत है, ठीक है। Such euphony is hard to resist, euphonic मतलब अच्छा sound, dulcet mellifluous, dulcet sound, mellifluous melodious, ठीक है, मेलोडियस बढ़िया संगीत, ठीक है। अगला वर्ड है हमारा फोन मतलब साउंड, तो फोनोग्राफ, ग्राफ मतलब लिखना, पढ़ा था हमने कार्टोग्राफ, कार्टोग्राफर जो मैप्स बना रहा है, लेक्सिकोग्राफर जो डिक्शनरी कंपाइल कर रहा है, ठीक है। तो फोनोग्राफ क्या हो गया, सोनोग्राफी क्या होती है, अल्ट्रासाउंड को सोनोग्राफी भी कहते हैं क्योंकि सोनिक वेव से ग्राफ बनता है, सोनिक वेव से अंदर देख पाते हैं, तो सोनोग्राफ उसे भी सोनोग्राफ कहते हैं। इसी प्रकार इकोग्राफ होता है जिसमें हार्ट की आप इस तरीके से जो बन के आता है ये ये इकोग्राफ हो जाता है, ठीक है। तो ग्राफ मतलब लिखना, फोनो मतलब sound, so a piece of equipment for playing records in order to listen to the music etcetera on them, that is phonograph हो जाता है, ठीक है। ये फोनोग्राफ हो जाता था आपका, ठीक। सैक्सोफोन, ये इस तरीके का जो इंस्ट्रूमेंट होता है, शाहरुख खान ने किसी फिल्म में तो बजाया बजाया है शायद डीडीएलजे में ही, तो that is saxophone, a metal musical instrument that blow into, ये आपका जो है that is called saxophone. Next हो जाता है आपका जाइलो। तो जाइलो आपका मतलब होता है वुड, जाइलॉन मतलब होता है वुड, फोन मतलब साउंड, तो जाइलोफोन हो जाता है आपका। Xylophone is a musical instrument that is made of two rows of wooden bars of different lengths, तो that is xylophone. इस तरीके का जो ये इंस्ट्रूमेंट होता है इसे हम जाइलोफोन कहते हैं, ठीक है। Xylophone is a kind of musical instrument of wooden bars. One word substitutions में ऐसे क्वेश्चंस कई बार पूछे गए हैं। अगला वर्ड है हमारा फोनेटिक्स। तो आपको साउंड की फोनेटिक्स पढ़नी आनी चाहिए। फोनेटिक्स क्या है? The study of speech sounds, how they are pronounced. जैसे मैं आपको ये वर्ड्स की फोनेटिक्स पढ़ाऊं कि हम इसको पढ़ना कैसे है, प्रोनाउंस कैसे करना है, कैसे बोलना है, all that is called, all that comes under phonetics. The study of speech sounds and how they are pronounced. Is an authority on phonetics, मतलब फोनेटिक, फोनेटिशियन जो भी साउंड की, वर्ड्स के प्रोनाउंसिएशन को पढ़ाता है, दैट इज फोनेटिशियन या फोनेटिक्स। फोनिक्स हो जाएगा a method of teaching people to read based on the sounds that letters represent, उसे फोनिक कहते हैं कि कौन सा लेटर को क्या पढ़ा जाता है, दैट इज आल्सो फोनिक्स। अगला वर्ड है कार्निस, मतलब होता है फ्लेश, मांस। वोरो मतलब होता है टू डिवोर, मतलब खाना। तो कार्निवोरस क्या हो जाएगा? फ्लेश ईटर, जो मांस को खा लेगा उसे कार्निवोरस कहेंगे। हर्बीवोरस जो वेजिटेरियन है, जो मांस मछली नहीं खाता, उसे हर्बीवोरस कहते हैं, ठीक है। ये सब चीजें हम लोग कई बार कर चुके हैं। हर्बी मतलब ईटिंग ओनली प्लांट्स, जो सिर्फ जो वेजिटेरियन खाना खाता है दैट इज हर्बीवोरस। ठीक है, अगला है ओमनी। ओमनी मतलब होता है ऑल, वोरो मतलब खाने वाला। तो ओमनीवोरस मतलब हो गया who eats all types of foods, plants भी और मीट भी, उसे कहेंगे ओमनीवोरस। ठीक, अब ओमनी अगर किसी भी वर्ड के आगे लगेगा तो आप उसे पहचान लोगे कि ओमनी का मतलब क्या होगा। जैसे ओमनी, ओमनी प्रेजेंट मतलब जो हर जगह मौजूद होगा। ओमनी सेंट, सेंट मतलब जानना, तो ओमनी सेंट जो सब कुछ जानता है, सर्वज्ञाता है। ठीक, ओमनी पोटेंट, पोटेंसी टेस्ट होता है, मतलब one who can produce child is called potent, one who can not produce child उसे कहते हैं इंपोटेंट या फिर स्टेराइल। ठीक है, तो ओमनीपोटेंट हो गया जो सर्वशक्तिमान है, who is who has a lot of power, तो उसे कहेंगे ओमनीपोटेंट। क्लियर? ये फायदा है वो रूट वर्ड्स पढ़ने का। Voracious, he is a voracious eater. वोरो, वोरा मतलब खाना, तो बहुत खाने का शौकीन है, वो ईट्स अ लॉट। वोरेशियस ईटर जो बहुत ज्यादा खाता है, जिसे आप एडेशियस, एडोसिएंट, ग्लटनस, ग्रीडी, हॉगिश, पिगिश कह सकते हो। पिग्स आर वोरेशियस फीडर, जो बहुत खाते हैं उसे वोरेशियस, ग्लटन, पेटू कह सकते हैं। ओमनी मतलब ऑल, पोटेंस मतलब पावरफुल। अभी मैंने बताया पोटेंस मतलब पावरफुल। पहले के जमाने में सारी पोटेंसी, सारी पावर बच्चे को पैदा करने में ही है, जो पैसे पैदा कर ले वो पावरफुल, तो पोटेंट हो गया। तो पोटेंस मतलब पावरफुल, ओमनी मतलब पोटेंट। तो ओमनी पोटेंट क्या हो गया? Having total power and able to do anything, जो कुछ भी कर सकता है, जो सर्वशक्तिमान है, अर्थात ईश्वर। ठीक है, तो having total power and able to do anything, जो कुछ भी कर सकता है उसे ओमनीपोटेंट कहते हैं। All powerful, almighty, divine, antonym हो जाएगा इंपोटेंट, यानी कि जो बच्चे पैदा नहीं कर सकता, जो शक्ति नहीं है। Money is not omnipotent but we can't survive without money. कह रहा है कि मनी सर्वशक्तिमान भी नहीं है, लेकिन हाँ मनी के बिना सर्वाइव भी नहीं कर सकते। पोटेंस ई एन सी लगा दिया तो नाउन हो गया। ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट वर्ड है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में मल्टीपल टाइम्स पूछा गया है। साइंस मतलब होता है जानना, टू नो। ओमनी मतलब all, omniscient is the word मतलब हो गया जो सब कुछ जानता है, दैट इज ओमनीसेंट। जो सर्वज्ञाता है उसे ओमनीसेंट कहते हैं। Novel has an omniscient narrator, जिसे सब कुछ पता है, दैट इज ओमनीसेंट। सारे वर्ड मैंने समझा दिए आपको कई बार। ओमनी मतलब ऑल, प्रेजेंट मतलब जो मौजूद है, तो ओमनी प्रेजेंट हो गया जो हर जगह मौजूद है, प्रेजेंट है। Ubiquitous, universal, wall to wall, God is omnipresent, हर जगह गॉड मौजूद है।
यूबिक मतलब हो जाता है एवरीवेयर, यूबिक मतलब हो जाता है एवरीवेयर। वर्ड बना यूबिकिटस। अब आप भूलोगे नहीं यूबिकिटस का मतलब। यूबिक मतलब सर्व जगह, सब जगह, यूनिवर्सल। You for यूबिक मतलब you for universal, सब जगह। तो यूबिकिटस हो गया one who is present everywhere, seeming to be everywhere और in several places at the same time, something which is very common. एक ही समय पर अलग-अलग जगह पर वह व्यक्ति मौजूद है, उसे यूबिक्विटस कहेंगे, ठीक है। Seeming to be everywhere और in several places at the same time, एक ही समय पे बहुत सारी जगहों पे मौजूद होना यूबिक्विटस कहलाएगा। Something which is common, common place, everyday, quotidian, routine और यूजुअल। एक्स्ट्राऑर्डिनरी, इनफ्रीक्वेंट, रेयर और सेल्डम एंटोनिम हो जाएंगे। Computers are becoming increasingly ubiquitous मतलब हर जगह मौजूद हैं। अगला वर्ड हमारा है ओमनी ऑल। सो ओमनी बस, ठीक है, ओमनी बस। तो ओमनी मतलब ऑल, ओमनी बस हो गया providing for many things at once, compendious, complete, comprehensive, cover all, cyclopedic, embracive, encyclopedic. तो omnibus editions of novels that tend to be too heavy to be read with comfort. तो मतलब जो एक ही चीज पे एक ही समय पे इंसाइक्लोपीडिया जैसे होती थी ना, तो इंसाइक्लोपीडिया में एक ही समय पे बहुत सारी जानकारी उपलब्ध रहती है। इंसाइक्लोपीडिया अभी तो वेबसाइट भी हो गई, पहले किताब आती थी इंसाइक्लोपीडिया की, जिसमें ना एक किताब में बहुत कुछ जानकारी उपलब्ध रहती थी। तो वही है ओमनीबस। ओमनीबस मतलब ऐसी चीज जिसमें बहुत कुछ मौजूद हो, तो ऐसी किताब जिसमें बहुत सारी जानकारी मौजूद हो, यानी एक समय पे बहुत सारी चीज इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रही है। <coughs> कार्निस मतलब फ्लैश, वेले मतलब फेयरवेल या फिर गुड बाय। तो कार्निवल, सॉरी कार्नेलियन वर्ड क्या है? कार्नेलियन। कार्नेलियन, कार्नेलियन मतलब हो गया रेड, ब्राउन और white stone used in jewellery. तो कार्न मतलब बेसिकली क्या है? फ्लैश। फ्लैश जनरली क्या होगा? रेड। तो कार्नेलियन क्या है? इस तरीके का जो स्टोन है रेड कलर का, उसे कार्नेलियन स्टोन कहा जा रहा है। क्यों? क्योंकि वो that looks like flesh. तो one of the most popular has been carnelian, which owes its reddish colour because of the presence of iron oxide. ठीक है, कार्नल, कार्नल मतलब कार्निस मतलब फ्लेश, तो वर्ड बना कार्नल। कार्नल मतलब होता है related to body, carnal pleasure मतलब बॉडीली प्लेजर। ठीक है, कार्नल पनिशमेंट मतलब ऐसी पनिशमेंट जो आपकी बॉडी को हार्म पहुंचाए। तो कार्नल हो गया connected with body, earth born, earth bound. ठीक है, that is called आपका कार्नल। ध्यान रखेंगे, कार्नल प्लेजर मतलब ऐसे प्लेजर जो आपको भौतिक सुख दें, bodily pleasure. Carnal punishment body से रिलेटेड पनिशमेंट है, that is called carnal. Carnage flesh, carnage. अब कार्नेज मतलब हो जाता है the violent killing of large number of people. एक समय पे बहुत अधिक संख्या में लोगों की हत्या। कार्न मतलब फ्लेश, कार्नेज फैला दिया मतलब बहुत सारा मांस फैला दिया, मतलब बहुत सारे लोगों की एक समय पर हत्या कर दी, तो उसे कहते हैं कार्नेज। ठीक है, कि कार्नेज मतलब हो गया एक समय पे बहुत सारी अधिक संख्या में लोगों की हत्या।
ठीक, blood bath, butchery, death, holocaust, massacre, slaughter, all the synonyms are very very important. Blood bath करना, बुचरी करना, डेथ, होलोकास्ट बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, massacre and slaughter. Scene of the carnage was indescribable, मतलब जो कार्नेज का सीन था वो इनडिस्क्राइबेबल था, मतलब कार्नेज हो जाता है एक ही समय पर, एक ही समय पर नहीं, the violent killing of large number of people, एक बड़ी संख्या में लोगों की हत्या करना कार्नेज हो जाता है। ठीक, इंपॉर्टेंट वर्ड है, एग्जाम में पूछा जाता है कई बार। अब अगला शब्द है री इनकारनेशन। री मतलब अगेन, कार्न मतलब फ्लेश, इनकारनेट कर देना मतलब किसी को अवतार लेना, री इनकारनेशन मतलब पुनर्जन्म, पुनः अवतार लेना। जैसे भगवान श्री राम का इनकारनेशन हुआ मतलब अवतार लिया उन्होंने, री इनकारनेशन लिया हुआ मतलब श्री कृष्ण के रूप में वो दोबारा जन्मे। ठीक है, तो the belief that after somebody's death their souls live again in a new body. तो रीइंकार्नेशन मतलब होता है आपका पुनर्जन्म। ठीक है, रीइंकार्नेशन मतलब पुनर्जन्म। ठीक है, रीइंकार्नेशन मतलब होता है पुनर्जन्म, पुनः जन्म लेना, रीइंकार्नेशन। ठीक है, अगला है इनकारनेट, मतलब होता है in human form to give bodily form and substance to. The media cast him as the devil incarnate, मतलब होता है आपका दोबारा से इनकारनेट करना, मतलब पुनः जन्म लेना, एक, एक तरीके से कि इन दोबारा नहीं, अवतार होना, इनकारनेशन हुआ भगवान श्री राम का, भगवान श्री राम ने जन्म लिया, तो किसी भी सोल का ह्यूमन फॉर्म में आना इज कॉल्ड इनकारनेट करना। हाँ जी, क्लैम मतलब होता है सीक्रेटली, चुपके से, तो वर्ड बना क्लैंडेस्टाइन, मतलब हो गया something which is done secretly और केप्ट सीक्रेट, चुपके से कुछ करने के लिए आ गया clandestine affair. Back stairs, behind the scenes, covert, furtive, hole and corner, hugger mugger, important synonyms हैं सारे, याद रखेंगे। ओपन, ओवर, पब्लिक एंटोनिम हो जाएगा। A clandestine meeting was held between leaders of the two parties. So clandestine मतलब होता है डन सीक्रेटली, चुपके से यदि कोई कुछ करता है that is called clandestine. Surreptitious, surreptitious मतलब होता है आपका अगेन सरप्टिशियस, इसको सर ऐसे याद रखो कि सांप चुपके से आ रहा है, मतलब चुपके से होना, ठीक है। सो डन सीक्रेटली और quickly in the hope that other people will not notice, notice मतलब कुछ कार्य चुपके से करना, आप ये मान के चल रहे हो कि कोई नोटिस नहीं करेगा, तो समथिंग प्राइवेट है, प्रिवी है, सीक्रेट है, स्नीक है, स्टील्थ है, अंडरकवर है, चुपके से कुछ कार्य करना that you think that somebody will not notice, that is called आपका सरप्टिशियस। एंटोनिम हो जाएगा ओपन, ओवर्ट और public. She sneaked a surreptitious glance at the laptop. Surreptitious glance होता है, एन ई डबल एस लग जाएगा तो नाउन बन जाएगा। जैसे this girl is giving surreptitious glance, चुपके से देख रही है, तो सरप्टिशियस मतलब होता है चुपके से कुछ करना या देखना। तो हमने वर्ड्स पढ़े। अगर आई एन ई लगता है एंड में तो मतलब होता है सिमिलर टू, लियो मतलब लायन, फेलिस मतलब कैट, पोर्कस मतलब पिग, कार्निस मतलब सॉरी कैनिस मतलब डॉग, वल्पस मतलब फॉक्स और यूरस मतलब बियर, ल्यूपस मतलब वुल्फ, इक्वस मतलब हॉर्स, पिसिस मतलब फिश। ठीक, नोस्टोस मतलब होता है रिटर्न, एल्गोस मतलब पेन, कैकोस मतलब बैड, फोन मतलब साउंड, जाइलॉन मतलब होता है वुड, कार्निस मतलब फ्लेश, वोरो मतलब डिवाउर, हर्बा मतलब हर्ब, ओमनिस मतलब ऑल एंड पोटेंस मतलब होता है पावरफुल। इसके बाद में हमने पढ़ा साइंस मतलब नोन, नोन जानना, यूबिक मतलब एवरीवेयर, वैले मतलब फेयरवेल, री मतलब अगेन, इन मतलब इन और काम मतलब सीक्रेटली, क्लैम मतलब सीक्रेटली। ठीक है, आईसी लगता है तो एडजेक्टिव बनता है, ओयूएस लगता है तो एडजेक्टिव बनता है, आईटीवाई लगता है तो नाउन बनता है, एएल लगता है तो एडजेक्टिव बनता है, एटीई लगता है तो वर्ब बनता है, ईएनटीई लगता है तो वो एडजेक्टिव बनता है और ईएनसीई लगता है तो नाउन बन जाता है। ठीक है, तो ये कुछ चीजें हैं जिनको आप लोग किताब के साथ में भी पढ़ोगे तो बेहतर होगा। ठीक, अब हम बात करने वाले हैं सेशन नंबर 42 के बारे में, जिसमें हम बात करते हैं how to talk about what goes on, जो चल रहा है उसके बारे में कैसे बात करें। पहला वर्ड है आपका एनर्वेट। अगेन तरीका वही रहेगा, अभी हम पढ़ेंगे वर्ड्स, उसके बाद उनके रूट वर्ड्स पे जाएंगे। एनर्वेट, एनर्वेट मतलब हो जाता है आपका एनर्वेट, एनर्वेट का मतलब होता है to make somebody feel weak and tired. ठीक है, सिनोनिम हो जाएगा डिवाइटलाइज करना, किसी को डिसेबल करना। एंटोनिम क्या हो जाएगा? रिवाइटलाइज करना, रीइन्विगोरेट करना, एनर्जाइज करना, रिफ्रेश करना, किसी को ताकत दिलाना। ठीक, A hot climate enervates people who are not used to it. तो गर्मी में वो आता था ना, ऐड आता था उसका, ग्लूकॉन डी का ऐड आता था छोटे पे, जब कि एक बच्चा जा रहा है और उसके ऊपर सूरज उसको स्ट्रॉ लगा के उसका पूरा बॉडी का ग्लूकोज पी ले रहा है, तो एनर्वेट कर देता है वो, उसे वीक बना देता है, कमजोर कर देता है। तो एनर्वेट का मतलब हो गया उसके नर्व से आपने ताकत खींच ली, किसी को वीक करना, कमजोर करना क्या कहलाता है? एनर्वेट करना। Again it's a very very important word और एसएससी ने बहुत बार पूछा है। कास्टिगेट, कास्टिगेट मतलब होता है किसी को क्रिटिसाइज करना बहुत अधिक, to criticise somebody something yourself severely, अत्यधिक क्रिटिसाइज करना। बिरेट, सेंसर, क्रिटिसाइज, एक ये सेंसर होता है क्रिटिसाइज, दूसरा सेंसर होता है जो सेंसर बोर्ड करता है, सेंसरिंग करता है, सेंसर बोर्ड बैन करना। Approve, forgive, place, flatter, praise, तारीफ करना, यूलोजाइज करना, प्रेज करना, तारीफ करना, अपलॉड करना, प्रेज करना, तारीफ करना। ठीक है, सिनोनिम हो जाएगा डिप्लोर इसका।
ठीक, तो कास्टिगेट मतलब होता है किसी को क्रिटिसाइज करना, रिब्यूक, रिप्रूव, रिप्रोच। हमने जो न्यू vocabulary सीरीज करी है उसमें इसके सिनोनिम्स बहुत सारे पढ़े हैं, रिप्रूव, रिब्यूक, रिप्रूव, रिप्रोच, आपका castigate, flay, hit out, bombast, lambast, lambast sorry not bombast, ठीक है। He castigated himself for bring so being so stupid, not bring, being, ठीक है। अगला है अब निगेट, तो इसको ऐसे याद रख लो, अब और नहीं। अब निगेट मतलब अब और नहीं, मतलब अब और नहीं करेंगे कोई कार्य। तो किसी कार्य को छोड़ना, किसी गलत कार्य को अबेंडन करना, फोरसेक करना या डिस्क्लेम करना। कुछ कार्य जो आप करते थे आप उसे छोड़ रहे हैं, दैट इज कॉल्ड अबनिगेट। जैसे the athlete decided to abnegate the unhealthy snack even though she really wanted to have a bite. यानी कि जो एथलीट था उसने डिसाइड किया कि वो अनहेल्दी स्नैक को छोड़ देगा, त्याग देगा, यद्यपि वह उनको खाना चाहता था। तो एबनिगेट हो जाता है आपका अबंडन करना, त्यागना, फोरसेक करना, डिस्क्लेम करना, ठीक है, that is called abnegate. Abnegate मतलब होता है त्यागना, फोरसेक करना, छोड़ने के सेंस में, ठीक है। सो अबनिगेट याद रखेंगे, अब और नहीं, अब और नहीं, अबनिगेट, अब और नहीं, ठीक। आगे आते हैं रिकैपिचुलेट। रिकैपिचुलेट, इसमें आपको एक वर्ड का तो मीनिंग पता ही है कि री मतलब अगेन, तो रिकैपिचुलेट का मतलब हो जाता है आपका टू रिपीट और give some summary of what has already been said और डिसाइडेड। तो इसको आप ऐसे याद रखो, रिकैपिचुलेट कैप्सूल से याद रखो। कैप्सूल में क्या होता है, कई सारी दवाइयों का मिश्रण करके कैप्सूल में बंद कर देते हैं। कैप्सूल क्या है आपका, एक मतलब रिकैपिचुलेट मतलब किसी आपने पूरी लंबी सी थ्योरी को एक छोटी सी चीज में समराइज कर दिया, दैट इज कॉल्ड रिकैपिचुलेट। तो सिनोनिम हो जाएगा रिकैप, रिपीट करना, एपिटमाइज करना आपका, कि वो एपिटमाइज प्रतिमूर्ति आपका सिंबल, एक तरीके से सिंबॉलिक रिपीट करना। Take back, let us briefly recapitulate the steps of series. तो रिकैपिचुलेट मतलब होता है सम अप, किसी चीज को आप किसी बड़ी बात को छोटी चीज में सम अप कर रहे हो, दैट इज रिकैपिचुलेट कर रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट वेजिटेट। वेजिटेट आप इसको वेजिटेबल से याद रखो। वेजिटेट का मतलब होता है to spend time doing very little and feeling bored. जैसे अगर कोई नॉन वेजिटेरियन है तो उसको रोज रोज वेजिटेबल्स खिलाओ तो कहेगा कि रोज ये खा खा के बोर नहीं हो जाओगे। तो वेजिटेट मतलब बोर हो जा रहा है वो। तो to spend time doing very little and feeling bored, तो सिनोनिम हो जाएगा डिके करना, ठीक है, धीरे धीरे डिके हो रहे हो। स्टैग्नेट मतलब स्थिर हो गया है। हाइबरनेट मतलब हाइबरनेशन में चला गया, अब वो सुप्तावस्था में चला गया है, इसमें कुछ जैसे आपके मेंढक होते हैं ना, वो सब बारिश के बाद हाइबरनेशन में चले जाते हैं, जमीन के नीचे होते रहेंगे, दैट इज हाइबरनेट करना, ठीक है। तो वेजिटेट मतलब to spend time doing very little and feeling bored, that is what government employees do best, ठीक है। कि टाइम करना है, कुछ हल्का सा काम करो, दिन भर खाली रहो, बोर हो जाओ, दैट इज वेजिटेट करना, ठीक है। I just spend the week night vegetating at home, मतलब कुछ भी नहीं किया, हल्का फुल्का काम किया और बाकी बोर होते रहे, दैट इज वेजिटेट करना, ठीक, पड़े रहना। अगला है सिमुलेट। तो सिमुलेटर आपने अक्सर देखे होंगे, जैसे पबजी सिमुलेटर आता है, पबजी मोबाइल पे खेलते हैं, उसको सिमुलेट करके वो लोग लैपटॉप या पीसी पे खेलने लगते हैं। तो दैट इज सिमुलेट करना मतलब हो जाता है to pretend that you have a particular particular feeling, not particular particular feeling, to create particular conditions that exist in real life using computers, models, etcetera, usually for study और ट्रेनिंग पर्पसेस। देखिए आपने Simulation क्या होता है, जैसे आप अगर कार सीखने जाओ तो दो तरीके के ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स होते हैं। एक ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स में सीधे पहले दिन आपको ड्राइविंग सीट पे बैठा देगा और आप कार सीखना शुरू कर दोगे, दैट इज एक तो वो हो गया, ठीक है। दूसरा होता है सिमुलेटर। जैसे आप मारुति वगैरह के शोरूम्स में जाओगे तो वो लोग सिमुलेटर पे कार चलाना सिखाते हैं तुम्हें पहले, वो एकदम बिल्कुल कार जैसा एनवायरनमेंट होगा, आपको लगेगा कि आप कार चला रहे हो और उसमें आपका बिल्कुल वही स्टीयरिंग व्हील, गियर और आपका क्लच, ब्रेक एटसेट्रा सब कुछ होगा, आप उस पर कार चलाओगे। वो क्या है, वो सिमुलेटर है, बिल्कुल वैसा ही बना दे रहा है, चला नहीं रहा, वैसा बना देता है। तो सिमुलेटर मतलब समझ गए, सिमुलेट मतलब जैसा वास्तविकता में है वैसा कुछ बना देना सिमुलेटर हो जाता है। नेक्स्ट है इंटीमेट। तो इंटीमेट करना मतलब इंटीमेट होना, किसी से करीब आना। इंटीमेट मतलब होता है किसी को इन्फॉर्म करना। जैसे I have intimated my office about my absence, तो मैंने अपनी एब्सेंस के बारे में ऑफिस को इंटीमेट कर दिया है, जानकारी दे दी है। तो to let somebody know that what you think और मीन इन इनडायरेक्ट वे, ठीक है। तो क्लोज सोशल कन्वाइवल वो भी होगा। इसके अलावा distant, remote, detach, the restaurant has a very intimate atmosphere, मतलब बहुत ही इंटीमेट एटमॉस्फेयर है, बहुत ही अच्छा एटमॉस्फेयर है, बहुत ही क्लोज लोग आते हैं। इंटीमेट करना, इन्फॉर्म करना भी होता है। अगला है एलिविएट। तो एले से ये वर्ड बनता है, एले मतलब होता है काम असुराज, किसी को शांत करना। तो एलिविएट मतलब होता है किसी की दुख परेशानी को कम करना, ठीक है। एलिविएट, मिटिगेट मतलब होता है किसी की समस्या को, किसी की परेशानी को कम करना, सूद करना, इंप्रूव करना, to make something less severe, कुछ बहुत खराब है उसको लेस सीवियर कर देना। एंटोनिम हो जाएगा इंटेंसिफाई कर देना, बद से बदतर कर देना, एग्रेवेट कर देना। A carpool alleviates some of the stress of driving the kids and from school every day. Alleviate to make something less severe, कुछ किसी की दुख परेशानी को कम करना, किसी की समस्या को कम करना, एलिविएट हो जाता है। एलिविएट, मिटिगेट भी इसका सिनोनिम होगा।
नेक्स्ट है आपका कमिशरेट। It's important word, exam में पूछा गया है। जितने भी वर्ड इस किताब में दिए हैं सारे के सारे पूछेंगे, कोई ऐसा है ही नहीं जो ना पूछा गया हो, ठीक है। तो कमिशरेट होता है to show sympathy, somebody sympathy when they are upset और डिसअपॉइंटेड अबाउट समथिंग। तो किसी को सिंपैथी दिखाना, सिंपथाइज करना, चीयर करना, अपलिफ्ट करना आपके सिनोनिम्स हो जाएंगे। एंटोनिम हो जाएगा distress, trouble. I commiserate with my friend after he got fired due to his frequent slips in the business, ठीक है। मतलब मैंने सिंपैथी दिखाई, मैंने अपनी भावनाओं को एक्सप्रेस किया, I showed sympathy with him जब आ, मुझे पता लगा कि वो he got fired due to his frequent slips in the business, को बाहर नौकरी से निकाल दिया गया है। तो कमिसरेट मतलब हो जाता है सिंपथाइज करना। अगला है वैसिलेट। तो वैसिलेट, Oscillate इसका सिनोनिम है। ऑसिलेशन में क्या होता है? ऑसिलेशन में पेंडुलम जो है वो इधर जाता है, फिर इधर जाता है, फिर इधर जाता है, फिर इधर जाता है। तो वैसिलेट, Oscillate याद रखोगे। सेम आपके इसमें मन की स्थिति है, कभी मन इधर, कभी इधर, कभी इधर और कभी इधर, that is vacillation, ठीक है। तो मतलब हो जाता है आपका to keep changing your opinion और thoughts about something, specially in a way that annoys other people. मतलब आप किसी भी चीज के बारे में अपने विचार कंटिन्यूअसली बदल रहे हैं इस प्रकार से कि आप कोई अन्य व्यक्ति नाराज हो जाए, अनॉय हो जाए, that is called आपका vacillate. To keep changing your opinion or thoughts about something, especially in a way that annoys other people, दूसरों को अनॉय करे। सिनोनिम हो जाएगा वेवर, हेजिटेट, वेवर मतलब कांपना, हेजिटेट करना। एंटोनिम हो जाएगा डिसाइड, कंटिन्यू करना, ठीक है। तो he vacillates between seeking attention from the people, public and avoiding the media altogether. तो वैसिलेशन मतलब होता है आपका आप डिसाइसिव नहीं हो पा रहे हो, आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हो, इनडिसाइसिव हो रहे हो, ठीक है। तो हमने पढ़े एनर्वेट मतलब एग्जॉस्ट होना, वीक होना, ठीक है। एनर्वेट मतलब एग्जॉस्ट होना, कास्टिगेट, सेंसर, स्कोल्ड मतलब किसी को बहुत ही क्रिटिसाइज करना। सेल्फ अब्निगेट मतलब अब अब और नहीं, अब और नहीं करेंगे, अपने आप को कुछ करने से मना करना। रिकैपिचुलेट मतलब होता है समराइज करना। वेजिटेट मतलब बोर होना, स्टैग्नेट होना। सिमुलेट मतलब होता है वैसे ही एक परिस्थिति उत्पन्न करना। इंटीमेट होता है हिंट करना, इन्फॉर्म करना। एलिविएट दुख परेशानी को कम करना। कमिशरेट होता है सिंपथाइज करना और वैसिलिटेट होता है वेवर, ठीक है। Alright, now we'll we are moving towards the session number 43 in which we will talk about origin and its related words. तो हमने वर्ड्स पढ़े, इनके ओरिजिन के बारे में बात करते हैं। तो वर्ड है आपका ई, ई अगर किसी में लगता है तो उसका मतलब है आउट, that is x, मतलब आउट that is बाहर। वर्ड है आपका नर्वस, मतलब होता है नर्व।
ठीक है, तो आपका वर्ड बना एनर्वेट, मतलब आपकी नर्व से एनर्जी को बाहर निकाल दिया, आपकी नर्व से एनर्जी को बाहर निकाल दिया, तो वर्ड बन गया एनर्वेट। तो make somebody feel weak and tired, किसी को बहुत ही वीक और टायर्ड फील करवाना एनर्वेट हो जाता है। सिनोनिम हो जाएंगे castrate, damp, dampen, deaden, dehydrate and desiccate. Antonym हो जाएगा brace, energize, enliven, invigorate, quicken, stimulate, vitalize, revitalize, reinvigorate भी सिनोनिम में आ जाएगा। A hot climate enervates people who are not used to it, हमने ये अभी पढ़ा था। तो एनर्वेट याद रखेंगे, नर्व से बन गया, ई मतलब आउट, तो आपके नर्व से एनर्जी बाहर निकल गई। अर्गोन का मतलब होता है वर्क, काम, ठीक है। वर्ड है ई एन मतलब इन, तो वर्ड है बना आपका एनर्जी, अर्गोन मतलब वर्क, तो एनर्जी मतलब आपके अंदर काम है, स्ट्रेंथ है किसी कार्य को करने की, दैट इज एनर्जी मतलब ताकत, ठीक है। Potency, power, stamina, strength, force, might word हो जाते हैं। एंटोनिम हो जाता है inertia, he expends great energy trying to sleep, ठीक है। हाँ, एर्गोन मतलब वर्क, एर्गोन मतलब काम। Synonym C I N, S I N मतलब एस वाई एन मतलब होता है टुगेदर और विद, ठीक है। तो वर्ड बना सिनर्जिज्म, I S M अगर किसी में लगता है तो वो बनता है नाउन, ठीक है। तो एर्गोन मतलब है वर्क और सिन मतलब हो जाता है टुगेदर, ठीक है, यानी कि आप एक साथ कार्य करते हो। सिनोनिम क्या, मीनिंग क्या हो जाएगा, the working together of two things to produce an effect greater than sum of their individual effect. तो सिनर्जिज्म या सिनर्जाइज करना या सिनर्जी, ठीक है। तो सिंक्रोनिस सिनर्जी क्या है आपके, जैसे मान लीजिए मैं अकेले पढ़ा रहा हूं, ठीक है, अब साथ में एक और व्यक्ति आ जाए और हम दोनों साथ में काम करने लगे, तो इंडिविजुअली हमारे उतने अच्छे रिजल्ट नहीं आएंगे, लेकिन जब हम शुभम सर बाकी टीचर्स मिलके इस इंस्टीट्यूट को चलाते हैं तो बेटर रिजल्ट्स निकल रहे हैं। तो ये क्या है, सिनर्जिज्म है। तो सिनर्जिज्म क्या है, working together of two things, दो चीजों का एक साथ कार्य करना to produce greater effect than the sum of their individual effect, ठीक है। मतलब अगर मैं इंडिविजुअली काम करूंगा तो उतने बेटर रिजल्ट्स ना आए शायद जितने हम लोग टीम के रूप में कर रहे हैं तो आ रहे हैं। तो to depict the synergism of these ingredients we use Venn diagram, ठीक है, that is called synergism. Adverb हो जाएगा सिनर्जिस्टिकली और नाउन होता है इसका सिनर्जी। अगला है कास्टिगेट। कास्टिगेट मतलब होता है टू क्रिटिसाइज समबडी। कास्टिगेट मतलब होता है to criticise somebody something seriously, ठीक है। बेस्ड लैम्बास्ट, Berate, bawl out, call down, chastise, chew out, dress down, reprove, rebuke, ठीक है, reproach, flay, hit out, castigate, ठीक है, फ्ले, हिट आउट। इसके अलावा होता है आपका पुल अप, ठीक है, बहुत बुरी तरीके से आपका कास्टिगेट, क्रिटिसाइज का चेस्टाइज, बहुत बुरी तरीके से क्रिटिसाइज करना, किसी को डांटना, फटकारना, क्रिटिसाइज करना। द जज castigated the lawyers of their for their lack of preparation. जज ने लॉयर्स की लैक ऑफ प्रिपरेशन की वजह से उन्हें कास्टिगेट किया, बुरी तरीके से डांटा, फटकारा, हड़काया, ठीक है। तो कास्टिगेट हो जाता है बिरेट आपका, lay, lambast, bast, bawl out, pull up, flay, hit out, berate, call down, chastise, chew up, dress down, reprove, rebuke, reprove, reproach, ठीक है। ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट वर्ड है, सारे वर्ड्स एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, ठीक है। अगला है नीगो। नेगो मतलब होता है टू डिनाई, यानी मना करना। अब मतलब अवे, तो वर्ड बना अब निगेट। मैंने कहा अब और नहीं, अपने आप को किसी चीज के लिए डिनाई करना, to restrain somebody from doing something, specially from indulging in some pleasure, ठीक है। आप किसी कार्य को छोड़ रहे हो, ठीक है, आप स्मोकर हो, आप स्मोकिंग छोड़ रहे हो, आप ड्रिंकर हो, आप ड्रिंक छोड़ रहे हो, दैट इज अबनिगेट, मतलब अब और नहीं करेंगे, दैट इज अबनिगेट, ठीक है। सो डिनाई वनसेल्फ समथिंग, किसी को कुछ मना करना, रिस्ट्रेन करना, मना करना, specially from indulging in some pleasure, ठीक है, किसी प्लेजर में इंडल्ज करने से मना करना इज कॉल्ड अबनिगेट। सिनोनिम हो जाएगा अब्डिकेट मतलब त्यागना, सीड मतलब भी त्यागना, रिलिंक्विश मतलब भी त्यागना, रिनाउंस मतलब भी त्यागना, रिजाइन मतलब त्यागना, स्टेप असाइड किसी चीज से हटना, स्टेप डाउन फ्रॉम मतलब किसी पोस्ट से हटना, सरेंडर करना मतलब आ, समर्पण कर देना। सरेंडर करने के लिए ईडियम आप याद रखिए, to show white feathers, to show white feathers, ठीक है। व्हाइट फेदर दिखाना मतलब आपने अपना कायरता दिखाना, ठीक है। सरेंडर करना मतलब होता है कायरता दिखाना, to show white feathers. तो to abnegate yourself is the best way to get close to yourself. तो अबनिगेट मतलब अपने आप को कुछ कार्य को करने से रोकना जो आपको प्लेजर देता था <coughs> उसे छोड़ना। सिनोनिम्स इंपॉर्टेंट हैं सारे, abdicate, cede, relinquish, renounce, resign, step aside, step down, surrender, ठीक।
अगला वर्ड है हमारा नीगो से ही सेल्फ अब्निगेशन। सेल्फ अब्निगेशन मतलब होता है सेल्फ डिनायल, मतलब आप स्वयं से मना कर दे रहे हैं कि हम नहीं करेंगे, that is self abnegation, self denial. Synonym हो जाएगा altruism, self discipline, asceticism. Asceticism ध्यान रखिए, एस्केटिक नहीं है, एसेटिसिज्म है। सेल्फ डिप्राइवेशन मतलब आप खुद से नहीं कर रहे हैं कुछ कार्य। तो should motherhood necessarily mean sacrifice and self abnegation? क्या मातृत्व का मतलब यही है कि वह स्वयं को अपने सुखों से वंचित कर दे? ठीक है, सो सेल्फ अब्निगेशन मतलब सेल्फ डिनायल, आप स्वयं से मना कर रहे हैं कि नहीं हम ये नहीं करेंगे, ऐसा सही नहीं है, इट इज सेल्फ अब्निगेशन। अगला वर्ड है निगेट करना, मतलब मना करना, to deny something from having any effect. Negate किसी भी चीज से आता है, निगेटिव मतलब मना करना, निगेटिव सेंस में आएगा। कॉन्ट्रडिक्ट करना, डिनाई करना, डिसअफर्म करना, डिसअलाउ करना, डिसअवाउ करना या डिस्क्लेम करना। एंटोनिम हो जाएगा एक्नॉलेज करना, admit, allow, avow, concede, confirm और ओन। तो to always negate is not the way to create what is new and original. ठीक है, सो निगेट करना मतलब होता है मना करना। अगला वर्ड है कैपिट या फिर कैपिटिस, मतलब होता है हेड। कैपिट या फिर कैपिटिस मतलब हेड, जो शीर्ष है किसी भी चीज। वर्ड है आपका कैप्शन। कैप्शन क्या होता है? Sorry, not caption, captain, caption, captain. Captain जो किसी भी ग्रुप का लीडर है उसे आप कैप्टन कहते हैं। ठीक है, पता है आप सभी को, इसमें कुछ ऐसा नहीं है। Capital, capital is the head of state, राजधानी को आप कैपिटल कहते हो। क्यों कह रहे हो आपको पता चल गया, कैपिटस मतलब हेड, तो कैपिटल मतलब राजधानी किसी भी जगह की। ठीक, अब इसी से वर्ड बना डीकैपिटेट। डीकैपिटेट, कैपिटेट मतलब हो गया, कैपिट मतलब हो गया हेड, डी मतलब हटाना, तो किसी के हेड को हटा दिया, to cut off somebody's head, called decapitate कर देना, बीहेड कर देना, गिलेटाइन कर देना और हेड बीहेड कर देने के सेंस में आएगा। ठीक है, तो दैट इज आपका decapitate, do decapitate to cut off somebody's head. His decapitated body was found floating in a canal. तो डिकैपिटेटेड, डिकैपिटेटेड बॉडी मतलब छत विछत शव का धड़ सिर धड़ से अलग था। ठीक है, ध्यान रखेंगे, डिकैपिटेट, डी मतलब अलग करना, कैपिटेट मतलब हेड, तो डिकैपिटेट उससे हो गया। कैपिटुलम, कैपिटुलम कैपिट से ही बन रहा है, the small rounded end of a bone that articulates another bone, that's basically head of something. ठीक है, head of a bone is capitulum.
अगला है आपका रिकैपिटुलेट। तो री मतलब अगेन, कैपिट मतलब हेड, तो दोबारा से उसको हेड लगाना, मतलब एक तरीके से समराइज करना, ठीक है। टू रिपीट और give a summary of what has somebody has already said और डिसाइडेड टू। सम अप करना, समराइज करना, सिनेप्साइज करना, रैप अप करना, रिकैप करना, रिपीट करना, रिप्राइज, रिप्राइज, मतलब let's just recapitulate the essential points, मतलब समराइज करना दोबारा से। जैसे मैं आपको वीडियो खत्म होने के बाद आपको जितनी भी चीजें पढ़ी हैं उसको एक बार क्विक रिवीजन करते हैं, दैट इज रिकैपिटुलेट कर देते हैं हम, ठीक है। कैपिटुलेट मतलब हो जाता है आपका to agree to do something that you have been refusing to do for for a long time, मतलब आपने अपना हेड झुका लिया एक तरीके से। तो कुछ ऐसा कार्य जो आप करने से मना कर रहे थे, you are keeping your head straight but you capitulated against him, मतलब आपने अपना सर झुका लिया, यू यील्डेड अगेंस्ट हिम, आपने समर्पण कर दिया, आपने स्वीकार कर लिया जो कार्य आप करने के लिए सहमत नहीं थे। तो कैपिटुलेट मतलब हो जाता है to agree to do something that you have been refusing to do for a long time. कुछ ऐसा कार्य जो आप लंबे समय से करने से मना कर रहे थे लेकिन अब आप उसको करने के लिए सहमत हो गए हैं, that is called capitulate. Synonym हो जाएगा क्विट करना, रिलेंट करना, सबमिट करना, सकम करना, सरेंडर करना या फिर यील्ड करना, मतलब समर्पण कर देना, ठीक है। एंटोनिम हो जाएगा resist. So they were finally forced to capitulate to the terrorist demand, terrorist की डिमांड से सहमत होने के लिए उनको मजबूर होना पड़ा। ध्यान रखेंगे कैसे, कैपिटुलेट मतलब हो गया earlier you were keeping your head straight, आप झुक नहीं रहे थे, बट फिर आप झुक गए और आप सहमत हो गए, आपने समर्पण कर दिया, that is called called capitulate, ठीक है। अगला वर्ड है आपका वेजिटो। वेजिटो का मतलब होता है to live and grow. Vegetables क्या करती हैं? वेजिटेबल्स ग्रो करती हैं, ठीक है। तो वेजिटे वेजिटो मतलब हो जाता है आपका टू लिव एंड ग्रो, जो काम वेजिटेबल्स कर रही हैं, ठीक है। सो वेजिटे वेजिटो मतलब हो गया to live and grow. Word vegetable, vegetable मतलब अ प्लांट और part that is eaten as food, तो उसी से वर्ड बन गया। अब देखो वेजिटो मतलब टू लिव एंड ग्रो है, वर्ड बने इसी से आपका वेजिटेशन। वेजिटेशन क्या होता है? दो वर्ड होते हैं, इंपॉर्टेंट है, याद रखिए, एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में, फ्लोरा एंड फौना। तो फ्लोरा मतलब होता है वेजिटेशन कहीं किसी भी जगह का, वहां की फल फूल सब्जी वब्जी। फौना होता है एनिमल्स, बायोडाइवर्सिटी, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो deserts areas have little vegetation, वहां पे बहुत कम ग्रीनरी है। तो plants in general, specially the plants that are found in a particular area, that is called vegetation. किसी भी जगह पे पाया जाने वाली हरी भरी जो भी प्लांट्स वगैरह हैं उन्हें वेजिटेशन हम। ई मतलब आउट, नर्वस मतलब नर्व, एन मतलब इन, एर्गॉन मतलब वर्क, सिन मतलब टुगेदर, आईसी मतलब एडजेक्टिव सफिक्स, आईओएन मतलब नाउन सफिक्स।
अब लगा तो मतलब अवे हुआ, निगो मतलब डिनाई करना, कैपिटस मतलब हेड, डी मतलब निगेटिव प्रीफिक्स, कैपिटलम मतलब लिटिल हेड, री मतलब अगेन, ओ आर आई वाई लगता है तो एडजेक्टिव सफिक्स, वेजिटो मतलब टू लिव एंड ग्रो। ठीक है, we have talked till session number 43. Now we are going to talk about session number 44. <clears throat> Simulo. Simulo का मतलब है टू कॉपी, कॉपी करना, और सिमिलिस मतलब होता है लाइक और सिमिलर, एक जैसा। तो सिमुलेट करना हो जाता है जैसा आप, जैसा आपने देखा वैसा ही रिप्रोड्यूस कर दिया। तो रिप्रोड्यूस समवन्स बिहेवियर और लुक्स इज कॉल्ड सिमुलेट कर दिया। जैसे आप, मैं पढ़ाता हूं, आप मेरी मिमिक्री करने लग जाओ कि Aman Sir कैसे पढ़ाते हैं, दैट इज Simulation. ठीक। तो और दूसरा क्रिएट अ रिप्रेजेंटेशन और मॉडल ऑफ, उसे भी सिमुलेट कहते हैं। मेक प्रीटेंस ऑफ मतलब वैसा आप बिहेव कर रहे हो वो भी हो गया। तो सिनोनिम हो जाएगा आपका अज्यूम करना, कॉपी करना, फेन करना, इमिटेट करना, model, sham, counterfeit, dissemble, fake. Wood has been painted to simulate stone, वैसा ही दिख रहा है। जैसे ये हाथ को पेंट किया गया इस प्रकार से कि ये बटरफ्लाई दिखे, तो दैट इज सिमुलेट। ठीक है। दिस मतलब पेजोरेटिव प्रीफिक्स मतलब मना, हटाना किसी चीज को, सिमुलो मतलब कॉपी, तो Dissimulate हो गया to hide your real feelings और intentions often by pretending to have different ones, that is dissimulate. They were just dissimulating, pretending to be very friendly. मतलब आप Dissimulate कर रहे हो, यानी कि जो आपकी एक्चुअल भावनाएं हैं आप उन्हें नहीं दिखा रहे हो। जैसे ये बच्ची दुखी है लेकिन ये खुश दिखा रही है, ये भी दुखी है लेकिन अपने आप को खुश दिखा रहा है, दैट इज Dissimulation. मतलब to hide your real feelings और इंटेंशंस, आपकी जो एक्चुअल फीलिंग्स या फिर एक्चुअल इंटेंशंस हैं आप उन्हें हाइड कर रहे हैं, आप उन्हें एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं और प्रिटेंड कर रहे हैं दूसरी तरीके से, उसे कहेंगे Dissimulate करना। Synonym dissemble, let on, make out और प्रिटेंड हो जाएगा। They were just dissimulating, pretending to be friendly, वो ऐसा दिखा रहे थे कि वो काफी फ्रेंडली हैं, यद्यपि ऐसा था नहीं। ठीक है, Dissemble मतलब हो जाता है आपका उसी प्रकार में कि to hide your real feelings, उस, उसी सेंस में आएगा। ठीक है, तो Dissemble भी उसी प्रकार से आ जाता है आपका। She, she was a very honest person who was incapable of dissembling, मतलब वो अपनी एक्चुअल फीलिंग्स को हाइड नहीं कर पा रही थी, वो इनकेपेबल थी, तो डिसेंबलिंग उसी सेंस में आएगा। डिस सिमुलो, Dissemble, Dissimulate मतलब वही आ गया कि आपका अपनी एक्चुअल फीलिंग्स को हायर करना, सॉरी हाइड करना, नॉट हायर करना। इंटीमेट मतलब होता है हैव अ क्लोज रिलेशन, आप किसी से इंटीमेट हो रहे हो, क्लोज हो रहे हो, आप किसी को इंटीमेट कर रहे हो, वर्ब के सेंस में आप किसी को इन्फॉर्म कर रहे हो, उस सेंस में आ जाता है इंटीमेशन। ठीक है, लेविस मतलब होता है लिवाइस जीन्स पहनते हो आप, ब्रांड है, मतलब होता है लाइट, ठीक है। ऐड मतलब टूवर्ड्स, तो एलिविएट मतलब होता है किसी चीज को हल्का करना, मतलब किसी की दुख परेशानी को कम करना। To make something less severe, किसी भी चीज को लेस सीवियर बनाना, किसी की दुख परेशानी को कम करना, एलिविएट करना हो जाता है। एलिविएट, मिटिगेट मतलब किसी की दुख परेशानी को कम करना, ठीक है। किसी की दुख परेशानी को कम करना क्या हो जाता है आपका, एलिविएट करना, मतलब किसी की दुख समस्या को, किसी की परेशानी को कम करना। Allay, assuage, ease, help, mitigate, mollify, palliate. Allay, assuage, ease, help, mitigate, mollify, palliate, relieve, soothe करना। एंटोनिम इसके क्या हो जाते हैं, एग्रेवेट करना, एक्सेसरबेट करना, ठीक है। तो these problems have been greatly elevated elevated by the passings of new act. तो एलिवेट करना मतलब होता है किसी की दुख परेशानी को कम करना, ठीक। रिलीव, री मतलब अगेन, लीव मतलब लाइट, हल्का करना, तो रिलीव करना मतलब थोड़ा रिलैक्स करना किसी को। टू रिमूव और रिड्यूस एन अनप्लीजेंट फीलिंग और पेन, किसी की दुख परेशानी को कम करने के सेंस में आएगा रिलीव करना। Allay, alleviate, assuage, ease, help, mitigate, mollify, palliate, soothe, इस सेंस में आएगा, ठीक है। तो किसी को दुख परेशानी को कम करना, ये सिनोनिम्स एक्चुअली पिछले वाले रिपीट हो गए यहाँ पे, तो इग्नोर करना आप इनको, ठीक है। हालांकि हो सकते हैं वो भी उसके। तो they try to relieve the symptoms of depression by drinking. Elevate, E मतलब आउट, लाइट मतलब किसी चीज को उठाना, हल्का है उसको उठा देना, एलिवेट कर दिया मतलब एलिवेटर, एलिवेटर क्या करता है, आपको इस माले से उठा के ऊपर के माले पे लेके जाता है, तो एलिवेट कर देना मतलब उठाना। So to give somebody or something a higher position or rank often more important than they deserve. तो एलिवेट कर देना, किसी को उठा देना, किसी के पदोन्नति कर देना, जिस पे वो है उससे बेटर कर देना, तो इलेट कर देना, इन इनरैप्चर कर देना, एक्सेलरेट करना, ठीक है। एक्सेलरेट की स्पेलिंग करेक्शन पूछी गई थी SSC cpo में, ध्यान दीजिएगा। They want to elevate the status of teachers, ठीक है। Levitate, ठीक है, Levitate मतलब हल्का करना, तो Levitate कर दिया है मतलब इतना हल्का कर दिया कि आप फ्लोट कर रहे लग रहे हो, ठीक है। लेविटेशन, जैसे ये क्या है, लेविटेशन हो रहा है मतलब लड़की हवा में उड़ रही है, दैट इज लेविटेशन, मैजिक होता है एक तरीके का। तो to rise and float in air with no physical support evidently by means of magic, जैसे इस प्रकार से ये लड़की हवा में तैर रही है, इसी को Levitate करना या लेविटेशन कहते हैं, ठीक है। The women levitated above the stage. Miser मतलब होता है रेच्ड, जो दुखी है काफी। तो कमिसरेट मतलब हो गया आप कम, कौन मतलब टुगेदर, तो आप अपनी किसी को सिंपथाइज कर रहे हो, ठीक है, to show somebody sympathy when they are upset and disappointed, तो सिंपथाइज करना। She commiserated with the losers on their defeat, तो उनको सिंपथाइज करना, सहानुभूति देना, उनको सिंपथाइज करने के लिए आएगा।
वेविलो मतलब होता है to swing off forth and often, वही Oscillate वाले सेंस में। तो वैसिलिटेट वैसिलेट मतलब मैंने आपको बताया, मतलब आप अपने थॉट्स को बदल रहे हो, बैलेंस नहीं कर रहे हो, डिथर कर रहे हो, falter, halt, hang back, hesitate और डिस्क्रपल। एंटोनिम डाइव इन और plunge in. The country's leaders are still vacillating between confrontation and compromise. ठीक है, तो वैसिलेट करना मतलब हो जाता है कांपना, आपके आपके थॉट्स डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, डिसाइसिव नहीं हो पा रहे हो। ठीक है, एम्बीवैलेंस, एम्बी मतलब बोथ, वैलेंस मतलब फीलिंग्स, तो Ambivalent फीलिंग्स हैं। आपको अच्छी फीलिंग्स भी हैं किसी चीज के बारे में, बुरी फीलिंग्स भी हैं, आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हो इधर जाएं या उधर जाएं। तो the fact of having or showing both positive and negative feelings about somebody or something is called ambivalence. So they are there have was ambivalence among church members about women becoming priests. तो Ambivalent मतलब मिक्स्ड थॉट होना, ठीक है, you are not decisive about something, आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हो किसी चीज के बारे में, that is called ambivalence या फिर Ambivalent. ठीक है, मिक्स्ड फीलिंग, एम्बी मतलब टू, वैलेंस मतलब फीलिंग्स, तो डबल फीलिंग्स होना। ऑसिलम मतलब स्विंग, Oscillate करना, तो और क्या बोलते हैं उसको, पेंडुलम, तो उसी से आ रहा है। ऑसिलम मतलब Oscillate करना, to keep changing your mind, आप बिहेवियर बदल रहे हो, कभी इधर जा रहे हो कभी उधर जा रहे हो, that is oscillate. Hover, vacillate, vibrate. Moods oscillated between depression and elation, कभी तो वो बहुत दुखी हो जाता था, कभी बहुत खुश हो जा रहा था। नाउन हो जाएगा ऑसिलेशन। सिमुलो होता है कॉपी करना, सिमिलिस कॉपी एक जैसा, डिस मतलब पेजोरेटिव प्रीफिक्स, ऐड हो जाता है टुवर्ड्स, लेवाइस लाइट, एट हो जाता है verb prefix, iron noun prefix, ex out, intimus innermost, miser wretched, vacillo हो जाएगा to swing back and forth, ambi मतलब बोथ, ऑसिलम मतलब स्विंग। ठीक है, तो this is it for this video. हमने जितने भी सेशन नंबर 42 से लेके 44 तक जितनी भी vocabulary थी सारी कवर कर ली है। अब एक बारी क्विक रिवीजन कर लेंगे जितना हमने पढ़ा है, और उसके बाद हम इस सेशन को अपना वाइंड अप कर देंगे। बिफोर that अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आप अभी हमारे प्लेलिस्ट को देखना चाहते हैं तो आप प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाके मल्टीपल प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। ठीक है, अगर आप मॉक टेस्ट प्रैक्टिस प्रैक्टिस करना चाहते हो तो आप R B learning dot com website पे जाकर प्रैक्टिस कर सकते हो, परचेज भी कर सकते हो, ऑफिसर्स बैच भी ज्वाइन कर सकते हो। लिंक ऐप का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। इस पर्टिकुलर video की pdf भी आपको ऐप पर फ्री में मिल जाएगी, तो वो भी आप देख सकते हो। हमने पढ़ा था नोस्टोस, नोस्टैल्जिया मतलब होता है पुरानी यादों को मिक्स्ड फीलिंग जो होती है, सैड खराब सी जो फीलिंग होती है, अच्छा भी लगता है बुरा भी लगता है, that is nostalgia. Neuralgia होता है पेन एक तरीके का, यहाँ पे जो दर्द हो रहा है न्यूरॉन्स में, ठीक है। कार्डियल कार्डियोलॉजिया हार्ट में pain, cardiology study of heart, cardiologist doctor है हार्ट का उसे कहते हैं। कॉर्डियल होता है मित्रवत क्योंकि हार्ट से मिल रहा है। कैकोज मतलब बैड, तो कैलीग्राफी अच्छी hand writing, cacography bad hand writing, cacophobia fear of ugliness, ठीक है उसे कहेंगे। कैकोस्ट्रॉफी, कैकोस्ट्रॉफ मतलब सॉरी वो कैटास्ट्रॉफ है, आपदा, ठीक है। कैकोफोनी खराब साउंड, ठीक है। इसके अलावा टेलीफोन आप लोगों को मालूम है, इसमें कुछ बताना नहीं था। यूफोनी मतलब अच्छा साउंड, डलसेट कर्णप्रिय संगीत, इसका एंटोनिम हो जाएगा कैकोफोनी। फोनोग्राफ होता है आपका ये, इसको कहते हैं। लेक्सिकोग्राफ जो डिक्शनरी कंपाइल करता है, कार्टोग्राफ जो मैप्स कंपाइल करता है। सैक्सोफोन ये इंस्ट्रूमेंट हो जाता है। इसके बाद में जाइलोफोन ये इंस्ट्रूमेंट हो जाता है। फोनेटिक्स हो जाता है, जो इंग्लिश को प्रोनाउंस करने की तरीका है, फोनिक फोनिक्स भी उसी को कह देंगे। इसके बाद में कार्निवोरस होता है जो फ्लैश खाता है, फ्लैश ईटर को कार्निवोरस। हर्बीवोरस जो हर्ब्स खाता है, वो वेजिटेबल खाता है, उसे कहेंगे। ओमनीवोरस होता है जो सब कुछ खाता है। ओमनीपोटेंट सर्वशक्तिशाली, वोरेशियस जो बहुत खाता है, ग्लटन है, पेटू है, और ओमनीपोटेंट जो सर्वशक्तिमान है, सर्वशक्तिशाली है। इंपोर्टेंट जो बच्चे पैदा नहीं कर सकता, स्टेराइल पोटेंट मतलब जो बच्चे पैदा कर सकता है, ओमनीसेंट जो सब कुछ जानता है, ओमनी प्रेजेंट जो सब कुछ सब हर जगह प्रेजेंट है, इसका सिनोनिम यूबिक्विटस होता है। यूबिक्विटस एवरीवेयर, यूबिक्विटस मतलब होता है जो सब कुछ सब जगह प्रेजेंट है। इसके बाद में आते हैं अगला वर्ड हमारा आता है ओमनी, ओमनीबस मतलब ऐसी किताब जहां जिसमें सब कुछ इंफॉर्मेशन अवेलेबल हो, उस सेंस में आएगा। कार्नी, कार्नेलियन हो जाता है एक तरीके के स्टोन जो रेड कलर के हैं, फ्लैश जैसे दिखते हैं। कार्नल होता है बॉडीली प्लेजर, कार्नल मतलब बॉडीली प्लेजर नहीं, बॉडी से रिलेटेड है, तो कार्नल प्लेजर बॉडीली प्लेजर हो जाएगा। कार्नेज होता है बहुत बड़ी संख्या में लोगों की हत्या करना। इसके बाद में रीइंकार्नेशन, पुनर्जन्म होना, अवतार होना, इनकारनेट होना, अवतार होने के सेंस में आता है। क्लैंडेस्टाइन अफेयर आपका डन सीक्रेट, केप्ट सीक्रेटली, ठीक है। इसके बाद में हमने पढ़ा है आपका सरप्टिशियस मतलब होता है केप्ट सीक्रेटली, चुपके से कुछ करना कहते हैं। इसके बाद में आता है हमारा अगला शब्द, इसके बाद में हमारा हमने पढ़ा था लियो, लियो मतलब होता है लायन, फेलिस मतलब होता है रिलेटेड टू कैट, पोरस मतलब हो जाता है related to pig, canis dog से रिलेटेड, वल्पस फॉक्स से रिलेटेड, एरोस पियर से related, lupus wolf, equus horse and pisces हो जाता है फिश से रिलेटेड। आफ्टर दैट हमने पढ़ा था नोस्टोस मतलब होता है वापस आना, एल्गोस हो जाता है पेन, कैकोस बुरा साउंड, खराब, फोन साउंड हो जाता है, जाइलो वुड, कार्निस फ्लैश, वोरो मतलब खाना, हर्बा मतलब हर्ब, ओमनिस मतलब ऑल, पोटेंस मतलब पावरफुल। आफ्टर दैट हमने पढ़ा था साइंस मतलब होता है नोइंग, यूबिक होता है एवरीवेयर, वैले होता है farewell, re again, in in calm secret, clam secretly, ठीक है। आईसी लगता है तो एडजेक्टिव, ओयूएस लगता है तो एडजेक्टिव, आईटीवाई लगता है तो नाउन, एएल लगता है तो एडजेक्टिव, एटीई लगता है तो वर्ब, ईएनटी लगता है तो एडजेक्टिव, ईएनसी लगता है तो नाउन। इसके बाद में हमने पढ़े थे सेशन नंबर 42 में एनर्वेट करना मतलब किसी को वीक करना, कमजोर करना। आफ्टर दैट हमने पढ़ा था कास्टिगेट करना, क्रिटिसाइज करना, बिरेट सेंसर का क्रिटिसाइज हो जाता है। अब निगेट करना, अब और नहीं। इसके बाद में हमने पिछला वर्ड रह गया, रिकैपिटुलेट, सम अप करना, समराइज करना, जो मैं कर रहा हूँ इस समय। वेजिटेट करना मतलब होता है आपका बोरिंगली पड़े रहना, खाली पड़े रहना, कुछ करना नहीं। सिमुलेट होता है कॉपी के सेंस में आपका। आफ्टर दैट हमने पढ़ा है आपका इंटीमेट करना, इन्फॉर्म करना, किसी के करीब आने के सेंस में भी इंटीमेट हो जाता है। एलिविएट दुख परेशानी को कम करना। कमिसरेट सिंपथाइज करना हो जाता है आपका, कमिसरेट हो जाता है हमारा सिंपथाइज करना।
ऑलराइट, नेक्स्ट वर्ड हमने पढ़ा था वैसिलेट। वैसिलेट होता है आपका, आपकी फीलिंग, आपके थॉट्स वैसिलेट कर रहे हैं, Oscillate कर रहे हैं, कीप चेंजिंग के सेंस में हो जाता है। आफ्टर दैट हमने ये सारे सिनोनिम्स पढ़े थे, इसको अभी रिपीट होंगे इसलिए दोबारा इनको नहीं देखेंगे। इसके बाद हमने पढ़ा था नर्वस, एनर्वेट करना, किसी को कमजोर करने के सेंस में आता है। आफ्टर दैट आता है एनर्जी। एनर्जी आपको पता है, एनर्जाइज करना, किसी को एनर्जाइज करना, सिनर्जिज्म में काम करना, एक साथ काम करना जिससे कि बेटर रिजल्ट्स आपके आ पाए। इसके बाद में castigate, berate, lambast, pull up, reprove, reproach, rebuke हो जाता है आपका, किसी को क्रिटिसाइज करने के सेंस में, चेस्टाइज हो जाता है। अब निगेट, अब और नहीं, अब आप कुछ और नहीं करोगे, मतलब कुछ खराब नहीं करोगे जो आपको प्लेजर दे रहा था सिर्फ। सेल्फ अब्निगेशन, अब अपने आप से उन चीज़ों के लिए मना कर दो, निगेट मतलब मना करना। इसके बाद में हमने पढ़ा था कैप्शन, कैप्टन आपको पता है। इसके अलावा हमने पढ़ा है कैप, कैपिटल आपको पता है, कैपिटल मतलब बेसिकली कैपिटस मतलब हेड है, तो डिकैपिटेट करना मतलब किसी के हेड को अलग करना। डिकैपिटेटेड बॉडी है मतलब जिसमें हेड नहीं है, कैपिटुलम बोन का हेड को कह रहे हैं आपका। रिकैपिटुलेट करना, समअप करना, किसी चीज को सम, समराइज करना, कैपिचुलेट करना मतलब किसी आप पहले you your head was straight, अब आपका हेड झुक गया, दैट इज कैपिटुलेट करना, मतलब किसी बात के लिए जो आप अग्री नहीं कर रहे थे आप सहमत हो जाना, ठीक है। वेजिटेबल हो जाता है, वेजिटेट करना, इसी से वेजिटेशन वहाँ के हरी भरी सब्जियों के लिए आ जाएगा आपका, ठीक है। इसके बाद में हमने पढ़ा है सेशन नंबर 44, सिमुलेट करना, कॉपी करना हो जाता है। Dissimulate करना, अपनी रियल फीलिंग्स को नहीं दिखाना, Dissemble करना भी वही हो जाता है। इंटीमेट करना होता है, इन्फॉर्म करना, एलिविएट दुख परेशानी को कम करना, रिलीव करना होता है आपका किसी की परेशानी को कम करना, एलिवेट करना किसी को प्रमोट कर देना, ऊपर उठा देना, एलिवेटर भी वही करता है। इसके बाद Levitate करना मतलब हवा में तैरना सेंस में आएगा। इसके बाद में आ गया हमारा कमिशरेट, सिंपथाइज करना, किसी को सिंपथाइज करना। वैसिलेट करना, आपके थॉट्स चेंज हो रहे हैं उसे कहेंगे वैसिलेट करना। Oscillate, Ambivalent, आपके थॉट्स डुअल हो रहे हैं, आप कभी इधर जा रहे हो कभी उधर जा रहे हो, ठीक है, उसी सेंस में Oscillate हो जाता है हमारा, ठीक है। तो this is it for this video. I hope जितना पढ़ा हमने आप सभी को समझ में आया होगा। सेशन नंबर 42 से लेकर 44 तक हमारा इस वीडियो में कवर हो जाता है। इसके बाद में हमारे सिर्फ दो सेशंस बचते हैं, जिसमें से एक प्रैक्टिस सेशन है, तो जो भी अभी बच रहा है वो एक वीडियो में हम सम अप करके कवर कर देंगे, ठीक है। आशा कर रहे हैं आप लोगों ने किताब पढ़ी होगी, मन से पढ़ी होगी और अब तक आप लोगों ने बहुत कुछ सीखा होगा, ठीक। चलो अब मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and have a very great day. Thank you so much, bye.